हाई करने के लिए ऐसे कालपनी परेव ये करने पड़ रहे हैं और साथियों गढ़बंदन के इतिहास में अगर आंकड़ों के हिसाब से देखें तो ये सबसे मजबुत गढ़बंदन की सरकार है लेकिन कोशिस है की गई कि इस विजय को स्विकार में करना उसको पराजय के छाया में डुबो के रखना लेकिन उसके ऐसी चीजों की बाल मुर्ति हो जाती है और हो भी गई लेकिन देश वासी जानते हैं कि नम हारे थे नम हारे है लेकिन चार तारिक के बाद हमारा जो व्यहवार रहा है वो हमारी वो पहचान बताता है कि हम विजय को पचाना जानते हैं हमारे समस्कार ऐसे हैं कि विजय की गोद में उनमाद प्यादा नहीं होता है और नहीं पराजित लोगों के प्रती उपहास करने के हमारे समस्कार है हम विजय को भी पचाते हैं और प्राजित का भी उपहास करने के विक्रूती हम नहीं पाते हैं हमारे समस्कार है अब किसी भी बालक को पूछो कि मैं लोगसभा के चुनाओं के पहरे सरकार के इसकी थी तो कहेगा एंडिये 24 के नतिजों के बाल सरकार की इसकी बनी इंडिये पिर हरे कहां से भई पहले भी इंडिये थी आज भी इंडिये और तल भी इंडिये आप सोचिए दस साल बाद भी कॉंग्रेस सो के आखेड़ों को नहीं छूपाई और अगर मैं 14, 19 और 24 तीन चुनाओं को जोड़ करके कहूं कॉंग्रेस के तीन चुनाओं जोड़ूं तो इन तीन चुनाओं में जितनी सीटे ने मिली है उससे जाना हमें इस चुनाओं में मिली है और मैं साब देख रहां खाती हो ये इंडी वालों को अंदाज नहीं है वे धीरे धीरे पहले तो डूब रहे थे अब तेज गती से ये गर्त में जाने वाले हैं साथियों इंडी अलाइंस वाले देश के सामाने नागरिकों की जो समझ है आज भी वो उसके सामर्थे को समझ नहीं पाए या समझना चाहते नहीं है भारत के सामानी व्यक्ति की भी एक समझ है और जो जमीन से जुड़ा रहता है वो समझ को छूता है समझता है पैचानता है वो बहां नहीं है साथ में इन लोगों का जो बहवार रहा है चार तारीक के बाद मैं आशा करता था कि भे लोगतंतर का सम्मान करेंगे लेकिन उनके बहवार से लगता है कि शायद उनमें ये समस्कार आएं इसके लिए मैं और इंतिजार करना पड़ेगा और तो मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता हूँ और ये वो लोग है जो खुद की पार्टी के पी-म का अपमान करते है इसके निर्णों को फार देती है खुद के पार्टी को विदेशी में माना आजाए तो उसके लिए चैर नहीं होती थी ये सारे द्रशा भी देखे हैं ठीजा अब मैं समझता हूँ कि इन सारी स्थितियों में से हम लोकतंत्र की मजबूती और जनता जमाद गैनारदन के परती आस्था इसको हम साथियों लोकतंत्र हमें सबका सम्मान करना सिखाती है विपक्ष में भी जो सांसजीत करके आये हैं मैं उनको भी बदाई देता हूँ और मैं पिछले दस वर्ष में एक चीज मिस कर रहा था की डिबेट, पार्टिसिपेशन, क्वालिटी अब डिबेट मैं मिस कर रहा हूँ लेकिन मैं आशा करता हूँ कब इस नया जो सदन बना है वो कमी मुझे खलेगी नहीं शायद हमारे साथी भी राष्ट रहीत की नियत के साथ सदन में आएंगे और भने वो विपक्ष में बैठे होंगे लेकिन राष्ट के विपक्ष में नहीं है, हमारे विपक्ष में राष्ट में तो हम सब एक ही दिशा में हैं राष्ट में हमारे कुछ पक्ष भी पक्ष नहीं है, राष्ट में हम एक ही दिशा करोड़ है और मैं आशा करता हूं कि वो राष्ट हीत की भावना को लेकर के सदन में आएंगे और सदन को सम्रुद भी देने में वे कुछ न कुछ योगदान करेंगे सत्वे 24 का जनादेश एक बात को बार-बार मजबूती दे रहा है बार-बार मजबूती दे रहा है कि देश को आज के वातावरम है सिर्फ और सिर्फ एंडिये पर ही भरोसा है और जब इतना अतूट विश्वास है इतना भरोसा है तो स्वाबाविक है देश की अपेच्छाए भी भड़ेगे और मैं इसे अच्छा मानता हूं और हम सबका करतब भी मानता हूं और इन अपेच्छाओं को पूर्ण करने के लिए और मैंने पहली भी कहा था कि जो दस्वर्ष हमने काम किया है वो तो ट्रेलर है और वो मेरा चुनावी वाक्या नहीं जा यह मेरा कमिट्मेंट है हमें और तेजी से और विस्तार से और तेज गती से देश के आकांखाओं को पूर्ण करने में रत्ती फर्मी विलम नहीं करना है जनता जनार्ण चाहती है हम पहले से ज़्यादा डिलीवर करें जनता चाहते हैं हम खुदी हमारे पुराने रकोर्ट तोड़े और मैं साथियों एक तरफ एंडिये रखो दूसरी तरफ भारत के लोगों के सपने और संकल्पों को रखो तो मैं कहूंगा एंडिये न्यू इंडिया डेवलप इंडिया एस्पिरेशनल इंडिया और इसी केस इसी सपने और संकल्पों को पूरा करना ये हम सबका संकल्प भी हैं कमिट्मेंट भी हैं और हमारे पास रोड मैप भी है साथियों एंडिये ने हमेशा करप्शन फ्री रिफाम ओरियेंटे स्थीर सरकार देश को दिये हैं जब जब हमें अवसर मिला हम लोगों ने काम किया है उसके सामने कांग्रेस नेद्रूत वाली यूपिये नेद्रूत वाली एंद्रूत वाली यूपिये लग्तियों भी है